अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमारी आज की जो वीडियो है वो है cbt से रिलेटेड, यानी कॉग्निटिव बिहेवियर therapy से रिलेटेड। आज हम cbt की कुछ ऐसी techniques को पढ़ेंगे जो कि यूज़ होती हैं किसी भी किस्म की negative thoughts को ख़त्म करने के लिए। अच्छा जी, एक जो कि बहुत ही फ्रीक्वेंट हमें स्टूडेंट्स से जवाब मिलता है जब भी उनसे पूछा जाता है कि जी what is cbt, तो बच्चे कहते हैं इसमें हम बातें करते हैं। तो ये बहुत ही जो है ना, मैं कहती हूँ कि अनप्रोफेशनल <laughs> आंसर है। बच्चों को एटलीस्ट पता होना चाहिए कि cbt यानी कॉग्निटिव बिहेवियर therapy एक्चुअली है क्या, और इसमें हम प्रॉपर techniques को यूज़ करते हैं। यानी कि आप कोई भी डिसऑर्डर या कोई भी प्रॉब्लम की सोल्यूशन करते हैं तो उसमें हमने डिफरेंट techniques को जो है अप्लाई करना होता है। तो हर बच्चे को ये techniques पता होनी चाहिए। cbt से रिलेटेड मुख्तलिफ बुक्स जो हैं वो पब्लिश्ड हुई हुई हैं। आप जो हैं psychology के स्टूडेंट्स वो प्लीज़ cbt से रिलेटेड जो बुक्स हैं उनको पढ़ें, ताकि आपको techniques के बारे में पता चले कि हमने जो cbt किसी भी session में अप्लाई कर रहे होते हैं तो उसमें जो हम बातें <laughs> कर रहे होते हैं उसमें हम एक्चुअली ये techniques को यूज़ कर रहे होते हैं, वर्कशीट्स को यूज़ कर रहे होते हैं। उनको हम इस तरह से अप्लाई कर रहे होते हैं कि क्लाइंट को भी पता ना चले कि हम वो techniques यूज़ कर रहे हैं, और उनको बातों बातों में ही हम जो है प्रॉपर एक हमारा session जो होता है उसे प्लान किया होता है और हम फिर वो techniques जो हैं वो अप्लाई कर रहे होते हैं। तो हमारी जो आज की वीडियो है वो cbt की कुछ techniques को ही मैं समझाऊंगी और बताऊंगी कि कोई भी अगर क्लाइंट या पेशेंट आपके पास आ, आता है और कहता है कि जी मुझे कुछ मनफी सोचें हैं जो कि बार बार आती हैं और मुझे नहीं समझ आती कि उन negative thoughts को ख़त्म कैसे किया जाए, आ, कोई ऐसी चीज़ बताएं, कोई ऐसी ऐसी टेक्निक या ऐसी एक्सरसाइज बताएं कि जी मैं अपनी इन सोचों पे कंट्रोल कर लूँ। आपने क्लाइंट से इन techniques के बारे में बात करनी है और उसको डिफरेंट एक्टिविटीज़ बतानी है। आप किस तरह से अपनी थॉट्स को चेंज कर सकते हैं, किस तरह से उन पर कंट्रोल कर सकते हैं। तो जी हम वो टेक्निक सीखने के लिए फर्दर जो है वो जो लेक्चर है उसको देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। जी जो फर्स्ट टेक्निक है वो है स्टॉप द थॉट। ये कहना बहुत आसान है किसी भी क्लाइंट को जी कि आपकी जो सोच आ रही है आप उसको कहें कि स्टॉप, तो वो थॉट आना रुक जाएगी। इसको इस तरह से नहीं, आपने प्रॉपर क्लाइंट को ये चीज़ बतानी है कि आपने वर्ड स्टॉप बोलना है।
ये एक्सरसाइज बहुत ही इफेक्टिव है कि जब आप वर्ड यानी आपको कोई एक ऐसी थॉट आ रही है तो आप वर्ड स्टॉप का बोलें। जो ये आप बोलेंगे तो आपकी थॉट जो होगी उसमें एक ब्रेक आएगा और अपने माइंड में ये जो क्रॉस का साइन है इसको लाएं, तो आपका जो माइंड है वो डाइवर्ट हो जाएगा, तो आपकी थॉट जो है वो काफ़ी हद तक अफेक्ट होती है और आप कुछ और सोचना शुरू कर देते हैं, या वो जो थॉट होती है वो एक लम्हे के लिए ही सही लेकिन रुकती है। अच्छा जी, आपने क्लाइंट को बताना है कि जो सेकंड वन है वो है रिप्लेस द थॉट, कि आप क्लाइंट को बताएं कि जब कभी भी आपको कोई थॉट आए और आप उसके मुतलिक सोचें कि अगर तो thought is not a reflection of reality, तो replace it with something positive, यानी कि आप कुछ पॉजिटिव सोचें कि भाई ये तो हकीकत में है ही नहीं चीज़ जो मैं सोच रही हूँ। यानी कोई भी थॉट अगर क्लाइंट करे, मुझे बार बार ऐसे ख्याल आता आते हैं कि मैं बहुत बड़ा लूज़र हूँ इस, तो आपने उसको बताना है कि भाई तुम सोचोगे तुमने क्या पॉजिटिव चीज़ें अपनी लाइफ में की हुई हैं। जब आप वो सोचोगे तो आपको कुछ अपने अंदर प्रोडक्टिविटी नज़र आएगी कि ये बात तो सच नहीं है कि मैं लूज़र हूँ, मैंने लाइफ में बहुत सी ऐसी अचीवमेंट्स की हुई हैं। तो ये चीज़ जो है कि रिप्लेस अपनी थॉट को करना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आपने ज़रूर क्लाइंट को बताना है। अच्छा, ये थर्ड वन है कि कोई भी रिलैक्सेशन techniques जो हैं वो यूज़ की जाएं, जिसमें डीप ब्रीथिंग आती है, प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन की techniques आती हैं। इन पे भी प्रॉपर हम वीडियोस बनाएंगे कि ये किस तरह से जो है प्रॉपरली आपने क्लाइंट को बताना है कि किस तरह अपने ऊपर अप्लाई की जाएं, डीप ब्रीथिंग भी और पीएमआर भी जो एक्सरसाइजेज हैं। अगर कोई negative thought आ रही है तो आप फ़ौरन से रिलैक्सेशन जो है techniques या रिलैक्सेशन थेरेपीज वो स्टार्ट कर दें। ये बहुत ईजी है, क्लाइंट खुद भी कर सकता है, आपने जब एक बार उसको बता देंगे तो वो ईजीली ये करना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये आप उसे ज़रूर बताएं कि negative thought को ख़त्म करने के लिए आप फ़ौरन से कोई भी रिलैक्सेशन therapy जो है वो अप्लाई करें, जिसकी वजह से काफ़ी हद तक जो negative thought है वो रुक जाती है और ख़त्म होती है। Okay, next one is distraction. Distraction ये है कि जब भी आप क्लाइंट को कहें कि आपको negative thought आ रही है तो आपने अपने इर्द गिर्द कोई ऐसी एक्टिविटी को ढूंढना है जिससे आपकी थॉट जो है वो ब्रेक हो जाए। यानी कि फॉर एग्जांपल आपके इर्द गिर्द अगर बच्चे मौजूद हैं तो आप उनके साथ खेलना स्टार्ट कर दें, आप कोई भी म्यूज़िक सुनना शुरू कर दें। अच्छा, म्यूज़िक में भी सैड म्यूज़िक नहीं सुनना वरना आप और डिप्रेस्ड हो जाओगे। म्यूज़िक भी अच्छा, अपनी प्लेलिस्ट में कुछ अच्छे एनर्जेटिक से सॉन्ग्स जो हैं वो पहले से मौजूद हों तो आप सॉन्ग सुनना स्टार्ट कर दें, या आप उस जगह को छोड़ दें फ़ौरन से जहां आप बैठे हुए हैं। आप जगह जब चेंज करते हैं तो ये भी हमारे मूड पे बहुत हद तक अफेक्ट होता है और हमारी थॉट्स को।
चेंज करता है। सबसे जो बेस्ट चीज़ है वो ये है कि जी आप कॉल कर लो किसी भी अपने फ्रेंड को, अपनी मदर को, अगर तो वो घर में मौजूद हैं तो आप उनके पास चले जाओ और उनसे बात करो। किसी से बात कर लेने से बहुत हद तक जो है ना कथारसिस हो जाता है, यानी हम अपनी जो नेगेटिविटी है उसको पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाते हैं।